मैं सुबह सुबह उठकर योगा कर रहा था क्योंकि मुझे ऐसी करामातें करनी थी।
Amazing brother, amazing bro.
Hello guys, कैसे हो तुम सभी। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं पोकेमॉन फैक्ट्स के बारे में और मुझे पता है तुम्हें फैक्ट वाली वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और आज हम बात करेंगे आबरा के हाथों में कुछ नहीं होता, कडावरा के हाथों में एक चम्मच होता है और अलेकाज़ैम के हाथों में दो चम्मच होता है और मेगा अलेकाज़ैम के हाथ में पाँच चम्मच होते हैं। अरे भाई बताओ कैसे लगे तबाहीदार फैक्ट्स है ना। <clears throat> सो गाइस, मजाक था, तुम्हें इस वीडियो में बहुत ही अच्छे फैक्ट जानने के लिए मिलेंगे, सो एंड तक देखना। So let's go fab.
पैसा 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 ये पैसा, दुनिया में सब कुछ है पैसा।
Fact number one, basically हमने ऐश के पिकाचू को कई बार एनिमे में देखा है और इसको पोकेबॉल में जाना पसंद नहीं है। वैसे ही हमने ऐश के कई सारे पोकेमॉन्स को देखा है। क्या तुम्हें ये पता है कि इनमें से कौन सा ऐसा पोकेमॉन है जो कि पोकेबॉल में अभी तक नहीं गया है? ऑफ कोर्स गाइस, तुम्हें नहीं पता होगा। सो है राउलेट। राउलेट अभी तक पोकेबॉल में एक भी बार नहीं गया है और इसे भी पिकाचू जैसे पोकेबॉल में जाना अच्छा नहीं लगता। फैक्ट नंबर टू, तुम में से काफी लोग ज़ूबैट को तो जानते होंगे जिसका बड़ा सा मुंह है। क्या तुम्हें पता है ये एक ही बारी में दो सौ पचानवे मिलीलीटर ब्लड ले सकता है? ऑफ कोर्स भाई, इसकी डिजाइन के हिसाब से इतना ब्लड तो ये आराम से ले लेता है, पर इतना सारा खून चूसकर ये करता क्या है भाई? सो, बढ़ते हैं हमारे अगले फैक्ट की तरफ। फैक्ट नंबर थ्री, बेसिकली हमने बहुत सारे कूल से पोकेमॉन्स को देखा है, पर क्या तुम्हें पता है जियो डूड के नाम में आता है डूड और स्लोब्रो के नाम में आता है ब्रो। I know guys, तुम्हें बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा डूड और ब्रो का कॉम्बिनेशन। I know तुम ताली बजा रहे हो मेरे लिए, मुझे पता है यार। सो, इसी के लिए एक लाइक तो बनता है भाई, कर दो like. Fact number four, basically Blaziken को हर कोई जानता है और काफ़ी लोगों का फेवरेट भी होगा। सो, एक ये फायर टाइप है तो भाई सभी को पसंद ही होता है। और ब्लेजिकन एक ऐसा पोकेमॉन है जो कि हॉइन रीजन का है, पर हमें ये जोटो में ही देखने के लिए मिल गया था, जहां पर ऐश और हैरिसन की बैटल हुई थी। ऐश का चारिज़ार्ड जो कि हार गया था इससे, पर बैटल बहुत ही अच्छी थी। सो गाइज, ये मेरा पर्सनल फेवरेट फैक्ट है तुम्हारे लिए एक्स्ट्रा। सो देखो, वेपोरियन के पास भाई मुंह नहीं है, मैं मजाक नहीं कर रहा, सही में उसके पास मुंह नहीं है। Fact number five, so Pokemon के एनिमे में हमने कई सारे कैरेक्टर्स को देखा है और उनमें से कुछ तो मिस्टीरियस होते हैं, जैसे कि मदर एंड डॉटर। बेसिकली ये कैरेक्टर तुम्हें बहुत सारी मूवीज़ में देखने के लिए मिलेंगे, या फिर मैं कहूँ पोकेमॉन की आधी से ज़्यादा मूवीज़ में ये दोनों तुम्हें देखने के लिए मिल जाएंगे। और साथ ही में आने वाली नई मूवीज़ में भी हमें ये देखने के लिए मिलते हैं, पर इसके बावजूद भी हमें इनके बारे में ज़्यादा नहीं पता। कई बार तो ये ऐश के बाजू में से भी निकलते हैं। सो ये बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस कैरेक्टर है और ये एक बहुत ही अच्छा फैक्ट है और शायद हमें फ्यूचर में इनके बारे में और भी जानने के लिए मिल सकता है कि ये किसके मॉम डैड है या फिर और कुछ।
सो बढ़ते हैं हमारे अगले फैक्ट की तरफ। फैक्ट नंबर सिक्स, बेसिकली हमने कई सारे पोकेमॉन्स के इवोल्यूशन को देखा है, पर क्या तुम्हें पता है ईवी एक ऐसा इकलौता पोकेमॉन है जिसके पास सबसे ज़्यादा इवोल्यूशन है। इसके पास आठ अलग अलग इवोल्यूशंस है और साथ ही में अलग अलग जनरेशन के साथ इसको नए इवोल्यूशन भी मिलते रहते हैं। सो बढ़ते हैं हमारे अगले फैक्ट की तरफ। फैक्ट नंबर सेवन, क्या तुम्हें पता है हो ओ, ईवी और जिराफरिंग, इन तीनों पोकेमॉन के नाम अगर तुम उल्टे भी करोगे ना तो तुम्हें यही मिलेगा। हाँ ये सही में होता है। अरे भाई तुम ट्राई करके मत देखो, मतलब मेरी इज्जत ही नहीं है भाई, मुझ पर विश्वास नहीं है तुमको। चलो मुझे पता है तुमने ट्राई करके देखा है, I know तुमने किया है ये। फैक्ट नंबर एट, बेसिकली तुमने कभी ना कभी जाटू पोकेमॉन का नाम तो सुना होगा। मैं मजाक नहीं कर रहा, सही में इसका नाम यही है। क्या तुम्हें पता है जाटू के पास एक पावर है जिससे ये हमारा फ्यूचर और पास्ट दिख सकता है। हाँ मुझे पता है ये बहुत ही अमेजिंग सी पावर है, तुम्हें नहीं पता होगा ये कैसे करता है। ये देखो,
Za, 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 za,
और इसका जो फर्स्ट इवोल्यूशन है उसका नाम है नाटू। ओके, थोड़ा ज़्यादा हो गया। सो गाइस बढ़ते हैं हमारे अगले फैक्ट की तरफ। फैक्ट नंबर नाइन, बेसिकली तुम में से हाउंडूम पोकेमॉन का नाम तो भाई सभी ने सुना होगा। ये एक फायर टाइप पोकेमॉन है और इसके बारे में कहा जाता है अगर इसकी फायर तुम्हें लग जाएगी तो तुम्हें मरते दम तक इसकी फायर से दर्द होगा। सो भाई ये बैटल्स में तो कई बार ये अटैक करता है अपनी आग से, और उसके बाद भी कई सारे पोकेमॉन्स और ट्रेनर्स भाई अभी तक जिंदा है। भाई ये पोकेमॉन्स के लॉजिक मुझे समझते ही नहीं है। फैक्ट नंबर टेन, बेसिकली हमने बहुत सारे एलिट फोर मेंबर्स को देखा है। क्या तुम्हें पता है सारे टाइप्स के एलिट फोर मेंबर होते हैं सिर्फ बग टाइप पोकेमॉन को छोड़कर, और बग टाइप को छोड़कर तुम्हें सारे एलिट फोर मेंबर मिल जाएंगे। ये भी सही है भाई, बग टाइप वैसे भी किसी को पसंद होता है। फैक्ट नंबर इलेवन, तुम्हें बहुत सारे पोकेमॉन्स को देखा होगा जिनके एवोल्यूशन होते हैं लेवल ट्वेंटी पर, फाइव पर, पर क्या तुम्हें पता है पॉलीगॉन का एवोल्यूशन लेवल वन पे होता है और साथ में स्लोब्रो का भी। सो ये एकलौते पोकेमॉन है जो कि लेवल वन पर इवॉल्व होते हैं। I know बहुत अमेजिंग सा फैक्ट था, और ऐसे कई सारे पोकेमॉन्स हैं। और अगर तुम्हें ऐसे पोकेमॉन्स के बारे में जानना है ला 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 तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना, ला ला ला। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, बेसिकली हमने कई सारे पोकेमॉन्स को देखा था जो कि pokemon jourenys में रिटर्न आ गए थे। हमें ग्रेनिंजा के बारे में पता है भाई, वो रिटर्न नहीं आया अभी तक। पर इन सभी के बावजूद भी एक पोकेमॉन और था जो कि था सेप्टाइल। सेप्टाइल के लिए हम लोग वेट कर रहे थे पर ये रिटर्न नहीं आया, शायद मे बी ये हमें फ्यूचर में देखने के लिए मिले। So fact number thirteen, Pinsir Pokemon के बारे में तुम बहुत ही अच्छे से जानते हो। सो, इसकी पोकेडेक्स एंट्री में बताया है कि भाई इसे पकड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, खास करके इंसानों के लिए, और कई सारे तो दूसरे पोकेमॉन्स भी इससे डरते हैं कि ये अपने दांतों से उन्हें मार सकता है। सो, इसकी एंट्री भाई बहुत ज़्यादा डेडली बताई है। और मैं सोच रहा था भाई गो को इसने क्यों नहीं खाया, उसने तो सिर्फ भाई पोकेबॉल फेंक कर ही इसे पकड़ा था, सो उसे भी खा लेना चाहिए था। ओके गाइस, मुझे पता है मैं गो से हेट नहीं करता, मुझे गो बहुत प्यारा भाई, मेरे दिल के बहुत ज़्यादा करीब है वो।
Fact number fourteen, basically हमने आरकेएस को कई बार एनिमे में देखा है और इसके पास बहुत सारी ब्लेड्स भी है जिससे ये अपनी टाइपिंग चेंज करता है। और एनिमे में हमने बहुत ही कम ब्लेड्स को देखा है जहां तक आरकेएस उन्हें यूज़ करता है। सो इसने बहुत ही कम ब्लेड्स का यूज़ किया है, लगभग दो या तीन। सो गाइस बढ़ते हैं हमारे अगले फैक्ट की तरफ, फैक्ट नंबर फिफ्टीन। बेसिकली तुम ये जानने के बाद बहुत ज़्यादा शॉक हो जाओगे क्योंकि तुम्हारे भाई ने ये फैक्ट ढूंढा है। बेसिकली हमने टीम रॉकेट को तो बहुत बार एनिमे में देखा है, क्या तुम्हें पता है जेसी और जेम्स की आंखें सेम है भाई? अरे भाई रुको, चप्पल मारने से पहले रुको रुको, मजाक कर रहा था मैं, मुझे पता है तुम मुझे बहुत मारोगे। ओके, सस्ती कॉमेडी के साथ स्टार्ट करते हैं। सो बेसिकली मॉल्ट्रेस को तुम सभी जानते होंगे, अगर मॉल्ट्रेस को किसी भी बैटल या फिर कहीं पर भी चोट लग जाए तो इसे सिर्फ लावा की जरूरत होगी, लावा की मदद से ही अपनी चोटों को सही कर सकता है। I know तुम्हें ये फैक्ट अच्छा लगा होगा। सो, अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दो, लाइक करके ही जाना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और भी ऑसम वीडियोस के लिए। मैं मिलता हूँ तुम्हें अगली वीडियो में, until then peace out, bye.